कई दिनों से जो यूपी के प्रवासी मजदूर अलग-अलग प्रदेशों में फसे हुए हैं, उनसे मैं बात कर रहे हैं। मैंने राजस्थान में, दिल्ली में, सूरत में, इंदौर में, भोपाल में, मुंबई और अन्य प्रदेशों में फसे हुए लोगों से बात की। खत्म होगया, अब 6-6 लोग, 8-8 लोग एक कम्रे में बंद हैं, बाहर निकल नहीं पा रहे हैं, राशन मिल नहीं रहा हैं, बहुत ही घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं, और किसी भी तरह से घर जाना चाहते हैं, और हम इनको यह जोशी ठेरा नहीं सकते कि आप घर जाना चा हैं, हमें इनकी समस्या को हल करने का तरीका ढूना चाहिए, यह सब की जिम्मेदारी है, मेरी है, आपकी है, हर सरकार की है, यूपी के एक-एक मजदूर की जिम्मेदारी, चाहे वो कहीं भी हो, किसी भी प्रदेश में हो, किसी भी देश में हो, वो यूपी की सरकार की है, त लेकिन ये मजदूर भी तो आपके है, ये भी तो हमारे है, इनके भी परिवार तरस्त है, परिशान है, इनके पास खाने को नहीं है, और हम घर नहीं ला पा रहे हैं, तो मैं आगरे करती हूँ कि कम से कम एक हेल्प लाइन, कम से कम हजार लोगों का कंट्रोल रूम हो, जिससे तो आप अलग अलग प्रदेशों में दूसरी सरकारों से इनके लिए मदद करवा पाएं। दूसरी बात कि किसी ना किसी तरह से तो हमें इनकी समस्या को हल करने की कोशिश करनी पड़ेगी। एक ऐसा प्लान बनाया जाएं। ताकि ये लोग अपने जिले में वापस आ सकते। देखिए हम इनको इस तरह नहीं चुछ सकते। मेरा अपील है अरदेशवासी से यूपी की सरकार से कि हम इनकी मदद करें।